इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। Ebast Suspension एंटीहिस्टामाइन नामक दवाओं के समूह के अंतर्गत आता है। इसका उपयोग विभिन्न एलर्जी स्थितियों के उपचार में किया जाता है। यह खुजली, सूजन और रैशेज जैसे लक्षणों से राहत दिलाता है। Ebast Suspension भोजन के साथ या भोजन के बिना लिया जा सकता है। आप इसे किस लिए ले रहे हैं, इसके आधार पर खुराक भिन्न हो सकती है। इसे लें क्योंकि यह आपके डॉक्टर द्वारा निर्धारित किया गया है। आपको इस दवा की आवश्यकता केवल उन दिनों में हो सकती है जब आपके लक्षण हो, या लक्षणों को होने से रोकने के लिए आपको इसे हर दिन लेने की आवश्यकता हो सकती है। यदि आप सलाह से पहले इसे लेना बंद कर देते हैं तो आपके लक्षण वापस आ सकते हैं। यह दवा आमतौर पर बहुत सुरक्षित होती है। इस दवा के सबसे आम Side effects में नींद न आना, सिरदर्द और मुंह सूखना शामिल हैं। ये आमतौर पर हल्के होते हैं और कुछ दिनों के बाद चले जाते हैं क्योंकि आपका शरीर दवा के साथ समायोजित हो जाता है। अपने चिकित्सक से परामर्श करें यदि वे बने रहते हैं या आपकी चिंता करते हैं। इसे लेने से पहले आपको अपने डॉक्टर को बताना चाहिए कि क्या आपको अपने लीवर या किडनी या दिल की कोई समस्या है। गर्भवती या स्तनपान कराने वाली महिलाओं को भी इसे लेने से पहले अपने डॉक्टर से सलाह लेनी चाहिए। शराब पीने से बचें क्योंकि इससे इस दवा के साथ अत्यधिक उनींदापन हो सकता है। यह आमतौर पर आपकी गाड़ी चलाने की क्षमता को कम नहीं करता है, लेकिन अगर आपको नींद या चक्कर आ रहा है तो आपको गाड़ी नहीं चलानी चाहिए। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।